तो Carrying the Goddess Along episode four की शुरुआत वहीं से होती है, जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था, जो चेंग ने ना अपने बाप के साथ बात करता है, उसके बाद फ़ोन कट कर देता है और निकल जाता है अपने टैक्सी से अपने घर पे जाने के लिए। और तभी रास्ते में उसकी जो दोस्त रहती है ना, वेंग वेंग, वो उसका इंतज़ार कर रही थी और जैसे चेंग उसके पास पहुँचता है, वेंग वेंग ना उसका हाथ एकदम ज़ोर से पकड़ लेती है और तभी मतलब अचानक से ना वेंग वेंग नोटिस करते है, एक सेकंड जो चेंगवान है ना, इसका हाथ पहले से बहुत ज़्यादा मज़बूत हो चुका है, बहुत ज़्यादा पूरा मस्कुलर हो चुका है। तो वो चेंगवान से कहते भी कह रहे यार चेंगवान तुम्हारा हाथ यार पहले से बहुत ज़्यादा टाइट, बहुत ज़्यादा मज़बूत, बहुत ज़्यादा पावरफुल लग रहा है, ऐसे कैसे? तो ये सुनने के बाद ना चेंगवान स्टार्टिंग में तो उसका घबराता है, सोचता है भाई ये सब तो जो मैंने ट्रायल पूरा किया था ना, उसके बाद से मेरी बॉडी ना पहले से थोड़ी सी मज़बूत हो चुकी है, जिसके कारण ऐसा हो रहा है, लेकिन मैं वैंग वैंग को इसके बारे में नहीं बता सकता है, इसलिए झूठ झूठ बोलते कि नहीं नहीं आजकल है ना मैं बहुत ज़्यादा टैक्सी चला रहा हूँ, जिसका थोड़ा सा ना हैंड का फिजिकल एक्सरसाइज है ना बहुत ज़्यादा हो रहा है, जिसका थोड़ा सा हाथ मज़बूत हो गया, उसके अलावा कुछ भी नहीं। तो ये सुनने तो वैंग वैंग बोलते क्या इसी बात यार तुम तो सच में पहले से भी बहुत ज़्यादा मेहनती हो चुके हो, पहले से ज़्यादा मेहनती, अब तो मुझे तुम पहले से भी बहुत ज़्यादा हैंडसम लग रहे हो। और तभी अचानक से सामने फिर से वो ही आ जाता है, मतलब वही बंदा जो कि चेंगवान को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता और उसको मरवाने के लिए अपने साथ है ना चार पाँच गुंडे को भी लाया था और इस बार उन्होंने अपने साथ है ना कराटे मास्टर को लेकर आया जो कि कराटे वगैरह जानता है। और चेंगवान से कहता है देख भाई पिछले बार तो नॉर्मल मैंने तीन चार गुंडे लाया था जिसको तूने मतलब तोड़ के रख दिया था, लेकिन देख भाई इस बार मैं अपने साथ लाया हूँ ना एक ऐसा बंदा जिसको कराटे वगैरह आता है, अगर तेरे पास हथियार वगैरह है ना तो भी तो इसके सामने टिक नहीं पाएगा। और ये देखते जो चेंगवान है घबरा जाता है और सबसे पहले ना वेंग वेंग को बोलता है देखो वेंग वेंग जो पीछे पिलर है ना वहाँ जाकर छुप जाओ, यहाँ पे रहने में खतरा है। तो जो वेंग वेंग है ना पीछे जाकर छुप जाती है। तभी जो कराटे वाला बंदा रहता है वो चेंगवान से बोलता है देख भाई पिछले बार तो, तो बच गया था, तेरे पास हथियार वगैरह था, लेकिन मेरे सामने तेरा हथियार भी कम नहीं आएगा, इसलिए आप भाई अब मैं तेरी चटनी बनाऊँगा तो मैं तेरी हड्डी तोड़ूँगा। तो पीछे से ही भी आवाज़ देता है कि हाँ भाई चुपचाप बकवास मत चालू कर, चुपचाप जाके ना सीधा चेंगवान पर हमला भी कर, उसकी चटनी बना। और तभी जो कराटे वाला बंदा है ना सीधा हमला कर देता है चेंगवान की तरफ अपने लात से, जो लेकिन जो चेंगवान है ना उसका लात रोक लेता है और रोकने के बाद कहता है साले तुझे क्या लगा मतलब तुम मतलब कराटा तेरे को आता है तो तुम मुझे रोक लेगा, लेकिन तू मुझे नहीं रोक पाएगा। और उसके पैर पर तभी हमला भी करता है। और ये सब है ना पूरा जो वेंग वेंग है ना वो भी देखती है और ये देख के हैरान करे बाप रे उस बंदे को कराटे आता है तो भी चेंगवान है ना उसके सामने टिक गया। मुझे याद है जब पहली बार मुझसे मिला था ना उस समय तो उसको बिल्कुल भी राय वगैरह नहीं आता था, वो बहुत ज़्यादा वीक था, ऊपर से मैंने उसकी जान बचाई थी, लेकिन इस बार उल्टा हो रहा है, वो सच में पहले से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बन चुका है। मुझे ये सब देख ना अपनी आंखों में यकीन नहीं हो रहा। तभी जो चेंगवान है ना उस कराटे वाले बंदे को दो तीन और मारता है, फिर उठाता है उसे पटक देता है सीधे ही की तरफ, और वो बंदा मतलब कराटे वाला बंदा सीधे जाके ही से टकराता है और फिर खुद वो ही के पास जाता है, ही को एक थप्पड़ मारता है, उससे क्या मतलब उसका कॉलर पकड़ के उसे चिल्ला चिल्ला कहने लगता है साले मैंने तुझसे पिछले बार कहा था कि अगर बाई चांस तूने फिर से कोई गड़बड़ किया, फिर से तू मेरे सामने बंदा लाया, मेरी कुटवाई करने की कोशिश करेगा ना तब मैं तेरी कुटाई करूँगा, तो भी तुझे समझ नहीं आता। मैंने तुझसे पिछले बार कहा था अगर तूने सामने से मतलब फिर से तूने ऐसा किया तो उस समय तेरी मैं जान निकाल लूँगा। तो भाई बोल भाई तेरी जान निकालूँ क्या? तो ये सुनने के बाद है ना ही की फट जाती है, वो भीख मांगने लगते कहते नहीं भाई मुझे माफ़ कर दे, मेरे असल में ऐसा कोई भी मतलब नहीं था, मैं तेरी कुटवाई करने के लिए इस बंदे को लाया ही नहीं था। तो यह सुनने और चेंगन बोलते क्या भाई तू क्या बोल रहे है, तू यहाँ पर है ना इसको मेरी कुटवाई कराने के लिए नहीं लाया था, मतलब भाई क्या इससे मुजरा करवाने लाया था, अगर मुजरा करवाने लाया था तो ये भाई ये मुझ पर हमला क्यों कर रहा था, भाई मुझे तुझे क्या मतलब तूने मुझे पागल समझ के रखा है, तू जो बोलेगा मैं तेरे पे यकीन कर लूँगा। तो ये सुने ही माफ़ी मांगने लगता कहता है प्लीज़ भाई माफ़ कर दे भाई, इस बार माफ़ कर दे, अगली बार से कसम खा के बोल रहा हूँ क्या ऐसी गलती नहीं होगा, अगली बार मैं किसी को नहीं लाऊंगा। तो ये सुनने के बाद ना चेंगवान भी उसे छोड़ देता हूँ, कहता देख भाई अब आखिरी बार कसम से बोल रहा हूँ, भगवान कसम खा के बोल रहा हूँ कि आखिरी बार हम मतलब धमकी दे रहा हूँ, अगर बाई चांस अगली बार फिर से तूने ऐसा किया ना उसमें मैं सच में तेरा जान निकालूंगा।
इसलिए तेरा फ़र्स्ट और लास्ट वार्निंग है मतलब फ़र्स्ट नहीं है लास्ट वार्निंग है तेरा। अगली बार करेगा तो भाई याद रखना भाई, गोटे सीधा गायब कर दूँगा। इसको जो ही है वो भी यहाँ से भाग जाता है, जो चेंगवान है ना वेंग वेंग के साथ अपने घर पे पहुँच जाता है, वेंग वेंग भी अपने घर पे जाती है। वहाँ पे ना उसका एक चच्चा भी था मतलब वेंग वेंग का एक चच्चा था, और जो वेंग वेंग के चच्चे को बोलती है वेंग वेंग की देखो यार चच्चा, जो ही बंदा है, जो कि हम, जिसने हम पे हमला करवाया था, ये जाइए उसका जो बाप है ना उसके साथ थोड़ा झगड़ा की, जो उसको समझाइए कि उसका जो बेटा है ना कितना खमीना, कितना हरामी, कितना बन चुका है, हमारे पीछे पागल है मतलब हमारे पीछे सबसे पहले मेरे पीछे लाइन मारता है और चेंगवान को मरवाने के लिए उसने हमेशा गुंडे भेजे, वो आज कराटे वाला बंदा भी लेके आ चुका है, इसलिए जाइए उसको सबक सिखाइए। तो ये सुने उसका चाचा बोलते अच्छा ठीक है, लेकिन जो तुम्हारा दोस्त है ना वो चेंगवान, उससे मुझे कोई ना कोई अजीब लग रहा है, कोई ना कोई ना वो राज तुमसे छुपा रहा है, मुझे गड़बड़ लग रहा है, तो क्या जाके मुझे उससे कुछ पूछताछ करना चाहिए क्या? तो ये सुनने के बाद वेंग बोलते कि नहीं उसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है, जो चेंगवान है ना मेरा दोस्त है, आपको उसको तकलीफ देने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो ये सुनने तो उसका चचा बोलते अच्छा ठीक है, और वो वहाँ से निकल जाता है। और यहाँ पे वेंग वेंग सोचती है कि हाँ मेरे चचा ने ठीक ही बोला, जो मतलब चेंगवान है ना सच में मेरे से कोई ना कोई सच्चाई छुपा रहा है, अचानक से इतना स्ट्रॉन्ग कैसे बन गया मुझे समझ नहीं आया। तो मतलब जो मेरा दोस्त है ना वो मुझसे कभी भी झूठ नहीं बोलता, मुझसे कुछ भी नहीं छुपाता, लेकिन वो कुछ ना कुछ मुझसे छुपा रहा है और भाई वो क्या है मुझे कोई भी आइडिया नहीं है। और ये चैप्टर यहाँ पे खत्म हो जाता है, कोई बात नहीं, अगला चैप्टर भी मैं यहीं पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो अगले चैप्टर की शुरुआत होती है चेंगवान से, जो कि हमेशा की तरह अपना गाड़ी वगैरह चला के मतलब टैक्सी वगैरह मतलब चला के अपने घर पर जा रहा था। उसी समय टैक्सी से उतर के ना इसी बाहर का नज़ारा देख रहा था, तभी अचानक से पीछे ना उसके मतलब कंधे पे कोई हाथ रखता है और हाथ रखने वाला और कोई नहीं बल्कि वेंग वेंग का जो चच्चा रहता है ना वही रहता है। और तभी है ना वो जो जैसे वो हाथ रखता है तो उससे चेंगवान कहता है अरे अंकल आप कौन हो भाई, मतलब आपको मुझसे क्या काम है? तो ये सुने थे ना वो उसका चच्चा बोलता देख बेटा मुझे तो उससे काम है, इसलिए चल भाई सुमड़ी में कहीं साइड में चल, यहाँ मैं तुझसे बात नहीं कर सकता। तो ये सुने चेंगवान बोलता देखो अंकल मैं ऐसा वैसा बंदा नहीं हूँ, मुझे वो सब करना पसंद नहीं है, मैं मतलब लड़कियों के पीछे पागल हूँ, मैं बूढ़ाओ लोग के पीछे तो बिल्कुल भी पागल नहीं हूँ, इसलिए आपके लिए भलाई इसी में होगा कि आप चुपचाप यहाँ से निकल जाइए। तो ये सुना था ना वेंग वेंग के चचा को गुस्सा आता है, वो पेड़ बाजू में रहता है ना उसके उस पर ना एक जोरदार मुक्का मारता है जिससे पेड़ मतलब टूट जाता है। जो देखने वाले ना चेंगवान के भी फट जाते हो, कहते हैं अंकल यार आप गुस्सा हो गया यार, ऐसा गुस्सा थोड़ी ना होते, चलिए आप कहाँ ले जाना चाहते थे, मैं वहाँ जाने के लिए तैयार हूँ। इसलिए उसका चचा ना उससे लेकर जाने लगता है। जाते जाते ना रात हो जाती है और जो एरिया रहता है ना स्कूल के आसपास रहता है, जिस कारण वहाँ पे सीसीटीवी वगैरह भी लगा था, लेकिन भाई ये लोग काफ़ी ज़्यादा आगे आ जाते, इतना आगे आ जाते हैं कि वहाँ पे आसपास कोई सीसीटीवी भी नहीं रहता है। जिसके बाद है ना चेंगवान और घबराने लगते कि अरे बाप रे यहाँ पे आसपास कोई सीसीटीवी नहीं है, अगर बाई चांस से कुछ भी गड़बड़ हुआ ना तो यार आगे पता चल कैसे चलेगा भाई, पहले सीसीटीवी था, आसपास के लोग देख सकते थे कि हाँ भाई इस बंदे ने गड़बड़ किया, लेकिन यहाँ पे सीसीटीवी नहीं है, जिस बात में मेरी थोड़ी सी फट रही है। और तभी वो जो बूढ़ा रहता है ना वेंग वेंग का चचा, वो सीधे एक जोरदार मुक्का मारता है चेंगवान पे, जिसका जो चेंगवान है ना जोरदार है ना पीछे से जाकर पेड़ से टकराता है, पेड़ से सीधे टकरा के नीचे गिर जाता है। और तभी यहाँ पे है ना चेंगवान को भी काफ़ी ज़्यादा चोट लगता है, वो सोचता है बाप रे ये बुढ़ाऊ कौन यार, इसके मुक्के में बहुत ज़्यादा पावर है, सबसे पहले ना एक मुक्का में इसने पेड़ तोड़ दिया और क्या मुक्का मुझे मारा है, पूरा का पूरा मेरा हाथ एकदम नर्म हो गया। अच्छा हुआ भाई मैं थोड़ा मतलब उससे ट्रायल में किया था और ट्रायल में जाने के बाद मेरी बॉडी स्ट्रॉन्ग हुई थी, अगर भाई मेरी बॉडी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं थी तो आज तो मैं यहीं पे मर जाता, लेकिन भाई ये बंदा कौन है भाई, ये बुढ़ाऊ इतनी, इसके अंदर इतनी पावर कैसे। और तभी वेंग वेंग का चचा आता है सीधा उस चेंगवान के पास, उससे कहता है साले तेरे अंदर इंटरनल पावर नहीं है क्या? और ये सुनते ही ना चेंगवान कहते हैं क्या इंटरनल पावर भाई, ये कौन सी पावर होती है भाई, इंटरनल पावर ये सब तो मैजिकल वर्ल्ड में होता है भाई, मेरे अंदर पावर है भाई, मैं इसे ऐसा मारूंगा ऐसा मारूंगा, लेकिन भाई हम लोग मॉडर्न जमाने में जी रहे, आप कौन से जमाने में जी रहे हो अंकल, इंटरनल पावर भाई ये कौन सी पावर होती है भाई, मेरे अंदर ऐसी कोई भी पावर नहीं है। और ये सब सुनने के बाद है ना उसका चचा भी सोचता है एक सेकंड भाई ये क्या बोल रहा है भाई, और जिस हिसाब से बातें कर रहा है ना ऐसा लगता है कि हाँ भाई सच में ये झूठ नहीं बोल रहा, मतलब इसके अंदर सच में कोई इंटरनल पावर नहीं है भाई। मतलब मैंने सोचा था कि हाँ भाई इसके अंदर होगा जिसका ये बंदा इतना स्ट्रॉन्ग है, लेकिन भाई सच में उतना कुछ खास मुझे स्ट्रॉन्ग लगता है नहीं। और तभी उसके मोबाइल पे ना किसी का कॉल आने लगता है, इसलिए वो चेंगवान से कहता है अच्छा ठीक है भाई मुझे माफ़ कर दे, तुझे जो करना है तू आगे कर, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। और वहाँ से जाने लगता है। वहाँ पे ना चेंगवान भी नोटिस करता है कि एक सेकंड भाई ये बंदा कुछ इंटरनल पावर के बारे में बात कर रहा था, मैजिकल से रिलेटेड चीज़ें के बारे में बात कर रहा था, जिस बात में मुझे तो स्टार्टिंग में कोई भी यकीन नहीं था, लेकिन जैसे मेरे पास कप आया ना मुझे भी यकीन होने लगा। और शायद जो इंटरनल पावर के बारे में बात करें ना, सेम बुढ़ाऊ के अंदर भी सेम पावर होगी जिस कारण वो इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो मतलब भाई अगर मैं उनको सिखाने को बोलूँगा मेरे अंदर भी इंटरनल पावर वगैरह आएगी तो मैं भी स्ट्रॉन्ग बनूंगा। इसलिए वो खुश होकर ना कहने लगते हैं अरे रुकिए यार आप कहीं मत जाइए, प्लीज़ रुक जाइए, आप मुझे इंटरनल पावर के बारे में बता सकते हैं, मुझे प्रैक्टिस वगैरह करवा के ना मेरे अंदर भी ढेर सारा पावर वगैरह जगा सकते हैं, आप अपने जितने ना मुझे स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, इसलिए प्लीज़ रुकिए कहीं मत जाइए। और वो पीछा करने लगते हैं कि प्लीज़ रुक जाइए, लेकिन उसका चचा तो ना वहाँ से निकल जाता है, लेकिन निकल के बाहर नहीं जाता, पेड़ के पीछे ना छुप जाता है और सोचता है स्टार्टिंग में साला यार मुझे मतलब ऐसा ऐसा बोल रहा था, लेकिन अब खुद है ना मेरे पीछे आ रहा है, मुझे ढूंढ रहा है, मुझे बोल रहा है कि हाँ भाई आप मेरे टीचर बन जाइए, मुझे अपना शिष्य बना लीजिए, तो मैं नहीं बनाने वाला हूँ। सबसे पहले वेंग में नहीं मना किया था कि हाँ तेरे बीच में लफड़े के बीच में ना आओ, लेकिन तो भी मैं आ गया। लेकिन अब भाई तू बोल रहा है कि तुझे अपना स्टूडेंट बना लूँ, तो भाई ऐसा नहीं होगा, मैं तुझे अपना स्टूडेंट नहीं बनाऊंगा, तू नल्ला तुझे पढ़ा के कोई भी मतलब नहीं है। लेकिन उसके दिमाग में आता है कि हाँ भाई ये बंदा उतना कुछ खास स्ट्रॉन्ग नहीं है, लेकिन मैंने जो मुक्का मारा था ना, ये मुक्का अगर मैं नॉर्मल बंदे को मारा रहता ना तो वो बंदा वहीं पर मर जाता, लेकिन ये बंदे ने ना मेरा मुक्का खाया, उसके बाद में ना सही सलामत है, खाली कुछ ही देर के लिए इसको खाली छोटा सा झटका लगा था। मतलब सच में इस बंदे के अंदर कोई ना कोई तो पावर वगैरह कुछ ना कुछ तो है। और इसके बाद सीन शिफ्ट होता है चेंगवान पे वापस, जो कि हमेशा की तरह अपना टैक्सी चला रहा है। मतलब ये उसी दिन का कहानी है, अपना टैक्सी वगैरह चलाकर दो लड़कियों का ना एक लेक रहता है, लेक के पास छोड़ते हैं। और जैसे लेक के पास छोड़ते हैं, जो टैक्सी में लड़कियां बैठी थी वो चेंगवान से कहते हैं अच्छा ठीक है तुम्हारा शुक्रिया, तुमने हमें यहाँ पे छोड़ दिया, और मैं तुम्हें एक बात बताना चाहती हूँ, जो लेक है ना यहाँ पे एक फिल्म की शूटिंग चालू है, बीच मतलब लेक के बीच में एक बहुत बड़ा बोर्ड गया है, उस बोर्ड के ऊपर है ना शूटिंग चालू है, अगर तुम्हें अगर इंटरेस्ट है ना तो तुम भी आके ना शूटिंग देख सकते हो। तो ये सुनने के बाद ना चेंगवान बोलते कि नहीं नहीं मुझे भी मन है देखना चाहता हूँ, लेकिन यहाँ पे ना टैक्सी का काम के लिए मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, इसलिए मैं मूवी वगैरह आके मतलब शूटिंग वगैरह मैं नहीं देख पाऊंगा। उतने में जो लेक रहता है ना, लेक के बीच में से ना जोरदार आवाज़ आती है, मतलब वैसा कुछ ब्लास्ट होने का आवाज़ आता है, जो देखने में चेंगवान समझ आता है कि अरे भाई कोई ना कोई गड़बड़ हुआ, इसलिए मुझे भी देखना चाहिए। इसलिए गाड़ी से उतरता है और देखता है कि हाँ भाई जिस बोट पर शूटिंग चालू था ना तालाब के बीच में, उसमें अचानक से ब्लास्ट हुआ है और जिस कारण वो बोट टूट चुका है और ज़मीन मतलब पानी के अंदर वो डूबे जा रहा है। और ये चैप्टर यहीं पे खत्म हो जाता है। तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।